Let's do question number 28th of exercise 3a that is linear equation 2 variable question number 28 is show graphically that each of the following given system of equation is inconsistent that is has no solution ये शो करिये कि ये दोनों equations जो है graphically अगर हम इनको बनाएं तो इनके कोई भी solution नहीं आएंगे मतलब x और y की कोई भी unique value नहीं आएगी तो हम कैसे show करेंगे चलिए विखते हैं हमारी first equation है 2x plus y equals to 6 तो हम grid बनाएंगे यहां ही हमारी x की values यहां ही y की values अगर आप देखें 6 2 से divide होता है तो हम y को 0 रख सकते हैं और अगर हम x को 0 रखें तो y easily निकल के आजाएगा तो हमने रखा putting x equals to 0 x को 0 रखा तो यह आया 2 into 0 plus y equals to 6 तो y कितना आ गया हमारा 6 तो अगर x 0 है तो हमारा y आ गया 6 इसी तरीके से हमने अब y को 0 रखा putting y equals to 0 तो यह कितना आ गया 2x plus 0 equals to 6 तो 2x 6 के equal हो गया तो x आ गया 6 upon 2 तो अगर y 0 है तो x आ गया 3 अब हमने y की value 1 रख ली putting y equals to 1 तो यह कितना आ गया 2x plus 1 equals to 6 तो 2x कितना आ गया 6 minus 1 2x की value आ गया 5 तो x आ गया हमारा 5 upon 2 that is 2.5 तो अगर y 1 है तो x है 2.5 next equation solve करते है next equation है हमारी 6x plus 3y equals to 20 यहां हम x और y की values रख देंगे अब आप देखिए 20 ना तो 3 से divide होता है ना 6 से divide होता है तो इसका मतलब points में आएंगी value और कोई option भी नहीं है तो सबसे अच्छा तरीका है कि points में आईए और लाईए और उसको two digit points तक निकालके two decimal place तक निकालके one में round off कर दीजे कैसे करेंगे देखिए हमने रखा putting x equals to 0 तो यह आया 6 into 0 plus 3y equals to 20 तो यह आया 3y equals to 20 तो y कितना आगया 20 divided by 3 अगर आप इसको divide करेंगे तो यह आएगा 6.66 something तो इसको मैंने round off कर लिया 6.7 जब भी यह वाली digit second decimal place 5 से जादा होती है तो उससे पहले second या कोई सी भी decimal place 5 से जादा होती है तो उससे पहले वाली digit हम 1 add कर देते हैं तो अब यहाँ 666 5 से जादा है यह 6 तो हमने यहाँ पर 1 add कर दिया इस वाली 6 में तो यह आगया 6.7 इसी तरीके से हमने अब y को 0 रखा पहले हम यहाँ लिख देते हैं x अगर 0 है तो y आगया 6.7 अब हमने y को 0 रखा putting y equals to 0 तो यह आगया 6x plus 3 into 0 equals to 20 तो 6x 20 के equal आगया तो x कितना आगया हमारा 20 divided by 6 आप देखें 2 3s are 6 and 2 1s are 2 0 10 upon 3 कहें या 3.333 कहें बात एकिया अब आप देखेंगे यह second decimal place पे जो 3 है वो 5 से कम है तो यह round off हो के 3.3 1 add नहीं करेंगे तो यह आगया 3.3 तो अगर y 0 है तो x है 3.3 इसी तरीके से अब हमने y 1 रख लिया putting y equals to 1 तो यह कितना आगया 6x plus 3 into 1 equals to 20 तो यह आगया 6x plus 3 equals to 20 तो 6x कितना आगया 20 minus 3 तो 6x आया हमारा 17 x आगया 17 upon 6 तो अब हम इसे देखें तो क्या आएगा 6 2s are 12 and 50 हो गया 8 is a 48 और 20 हो गया 3 is a 18 तो हम यह देखें अगर हम देखें 3 क्या है 5 से छोटा है तो हम इसमें 1 add नहीं करेंगे तो 2.8 आगया तो हम लिख दिया x equals to 2.8 तो हमने लिखा यहाँ y 1 है तो x है 2.8 चलिए graph plot करते हैं देखें यह है हमारी equation first और यह है हमारी equation second और यह है हमारी equation first के points और यह है equation second के अब first में कह रहा है x 0 है तो y 6 है x 0 है तो y 6 है तो यह यहाँ आ गया plot करते हैं यहाँ पे लिख दिया हमने x 0 है तो y 6 है next point में कह रहा है y 0 है तो x 3 है y 0 है तो x 3 है यह वाला point आ गया तो हमने mark कर दिया 2.5 and 1 तो अब हम line draw कर लेंगे तीनों points को लेके तीनों points को लेके हमने यह line draw कर ली और इस पे लिख दिया यह कौन सी line थी 2x plus y equals to 6 अब next देखिए next equation में कह रहा है x 0 है तो y 6.7 x 0 है तो y 6.7 6.7 means 6 के उपर 7 boxes somewhat here तो हमने इसको mark कर दिया यह गया हमारा 0 and 6.7 next कह रहा है y 0 है तो x 3.3 है y 0 है तो x 3.3 मतलब 3 points इदर तो हमने इसको mark कर दिया यह वाला point तो यह आ गया x 3.3 है तो y 0 है next में कह रहा है y 1 है तो x 2.8 है y 1 है तो x 2.8 है तो यहां आ गया something तो हमने इसको भी mark कर दिया यह तो 3 हो जाएगा यह आ गया यहां पे तो यह आ गया 2.8 and 1 तो अब तीनों को match करते वे line draw करेंगे यह आ गई हमाई line और आप इस पे लिख सकते हैं यह है 6x plus 3y equals to 20 अब आप देखेंगे कि यह line parallel जा रही है इन दोनों के बीच में same distance है तो यह कभी आपस में meet नहीं करेंगी तो इसका मतलब क्या हुआ इन दोनों का कोई unique solution नहीं है तो that means these two equations are inconsistent and has no solution answer सब्सक्शण